नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Desh Ki Jaan Hamare Kisan चैनल पर। किसान भाइयों, आज मैं आप लोगों को प्याज फसल में जो अपन के खरपतवार हो जाते हैं उनको किस तरह कंट्रोल किया जाए, उनमें कौन से टेक्निकल डाले जाए जिससे कि फसल पर भी कोई विपरीत असर ना पड़े और कितनी मात्रा ली जाए जिससे कि फसल पर बिल्कुल कोई समस्या नहीं आए और खरपतवार है वो भी नष्ट हो जाए। तो दोस्तों इसी पर मैं आप लोगों को ये आज का वीडियो है इसके माध्यम से जानकारी दूंगा। दोस्तों आप लोगों को पता है कि मेरी जो एक सीरीज चली आ रही है 70 दिन में प्याज तैयार करने का सीक्रेट तरीका, उसका ये दूसरा वीडियो है। क्या है, अभी मेरा जो प्याज की नर्सरी है वो लगभग 25 दिन की हो चुकी है और इसमें जो अपन को फर्स्ट कृषि कार्य करना है वो यही है कि इसमें हर्बिसाइड मैनेजमेंट करना है, इसके खरपतवार को नष्ट करना है। तो दोस्तों पहले बात, अगर आप लोगों के पास कम स्तर पर ये नर्सरी डाल रखी है तो आप अगर हाथों से निकालोगे तो सबसे बढ़िया है। अगर आपके पास ज़्यादा है, खरपतवार भी ज़्यादा है खेत में, सकरी पत्ती और चौड़ी पत्ती ये ज़्यादा तादाद में है, तो आप केमिकल का यूज़ कर सकते हो। तो मैं आज आप लोगों को वो सब टेक्निकल बताऊंगा जो आप अपने खेतों में कर सकते हो जिससे फसल पर कोई प्रभाव नहीं पड़े। तो जिन किसान भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों बात हमारी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिए करें और कमेंट कर दीजिए करें। आप लोगों को जो भी समस्याएं आ रही है आप कमेंट के माध्यम से बेहिचक पूछ लीजिए करें, मैं आप लोगों को तुरंत उसका रिप्लाई दूंगा जैसे ही मेरे को टाइम मिलेगा। दोस्तों अब बात करते हैं हर्बिसाइड मैनेजमेंट का। देखिए दोस्तों, इसमें दो तरह के खरपतवार होते हैं। एक तो चौड़ी पत्ती के खरपतवार जैसे बथवा है या और भी काफ़ी प्रकार के चौड़ी पत्ते के जितने भी खरपतवार हैं, और एक होता है सकरी पत्ती का। तो सकरी पत्ती का जो घास टाइप आते हैं जिनमें कई तरह के होते हैं, आप किसानों आप लोगों को पता है। तो मेरे खेत में दोस्तों चौड़ी पत्ती के खरपतवार कम मात्रा में है और सकरी पत्ती का बहुत ज़्यादा मात्रा में है। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को ये दवा स्प्रे करने से पहले, ये हर्बिसाइड स्प्रे करने से पहले आप लोगों को खेत में नमी बनानी पड़ेगी। अगर खेत सूखा है तो आप पहले सिंचाई कीजिए, सिंचाई करके और उसमें आप दो दिन बाद उसमें स्प्रे कीजिए। सिंचाई वो नमी इतनी होनी चाहिए कि आपकी जो दवा है अपन स्प्रे करेंगे, जो ये हर्बिसाइड है, ये जड़ों तक बैठ जाए। खरपतवार की जड़ों तक बैठ जाएगा तो खरपतवार जड़ों तक ख़त्म हो जाएगा। अगर अपन सूखे में इसकी स्प्रे करेंगे तो ऊपर से तो खरपतवार ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उनकी जड़ें हैं वो हरी रह जाएगी और दोबारा से फिर वो जैसे ही अपन इसके बाद सिंचाई करेंगे तो दोबारा से फिर वो निकल आएगा। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें कि इसमें आप पर्याप्त नमी बनाए रखिए, उस वक्त आप इसमें स्प्रे कीजिए। एक जब सुबह का टाइम जब ओस आई हुई हो उस टाइम थोड़ा स्प्रे मत कीजिए, ओस जब उतर जाए, धूप लग जाए, उस टाइम स्प्रे कीजिए, जिससे कि पत्तों के ऊपर, खरपतवार के पत्तों पे हमारी ये स्प्रे है वो चली जाए और वो पत्ते इनको ऑब्जर्व करके और अंदर रूट तक पहुंचा दे। तो दोस्तों अब बताता हूं मैं आप लोगों को सबसे पहले, अगर आप लोगों के चौड़ी पत्ती के खरपतवार हैं तो उसके लिए आप किसी भी कंपनी का ऑक्सीफ्लोरोफेन 23.5% EC ये दवा लीजिए। कई नाम से आती है, जैसे कि ये गोल है, अल्टो है और भी काफ़ी नाम से आ रही है। एक अडामा कंपनी का डेकल आता है दोस्तों, तो डेकल में दोनों साल्ट पाए जाते हैं, दोनों टेक्निकल पाए जाते हैं, वो चौड़ी पत्ती और सकरी पत्ती दोनों को नष्ट कर देगी। तो बात करते हैं चौड़ी पत्ती की फ़िलहाल। तो ये जो टेक्निकल है ये ऑक्सीफ्लोरोफेन साढ़े तेईस परसेंट, इसे आप पंद्रह लीटर पानी में सात एम एल, आठ एम एल या दस एम एल तक भी ले सकते हो। दस एम एल तब लेना है जब आपकी फसल 25 दिन की हो चुकी हो, नीचे उनमें गांठ बन गई हो, जड़ों में जड़ है उनमें एक छोटी सी गांठ बन जाती है, उस वक्त आप इसको लीजिए। अगर कहीं पे ज़्यादा भी डल जाएगी तो ऊपर से मान लीजिए कुछ कण जो ये अपना नर्सरी है ऊपर से इनकी पत्तियां जल भी जाएगी तो गांठ से दोबारा से उनमें पत्तियां नहीं निकल आएगी। और आप अगर छोटे अवस्था पर इसकी स्प्रे कर दोगे, कोई ज़्यादा इसमें कहीं पे स्प्रे हो गया, कोई फुहारा एक बार कहीं पे ज़्यादा डट रुक गया तो शायद वो जल जाएगी और वो नीचे से नई पत्तियां नहीं निकल पाएगी। तो आप कोशिश कीजिए जब आपकी फसल 25 दिन की हो जाए उस अवस्था पे इनका प्रयोग कीजिए। अब बात करते हैं दोस्तों सकरी पत्ती का। तो सकरी पत्ती के बाज़ार में दोस्तों काफ़ी टेक्निकल आए हुए हैं। मेरे पास ये दोनों खैर पिछले प्याज के सीज़न के बचे हुए थे, अगस्त वाली जो प्याज लगाई थी तो मैं अलग से कोई नहीं लेकर आया हूँ, ये मेरे पास बची हुई थी। तो इसमें आप दो तीन कंपनियां बना रही हैं इनको दोस्तों, तो इसमें आप लोगों को लेना है, मैं टेक्निकल का नाम बता रहा हूँ आप लोगों को, अगर आपके जहाँ पे जो भी अवेलेबिलिटी हो जाए वो ले सकते हो आप। इसमें टेक्निकल है दोस्तों क्विलजिलिफॉप इथाइल पाँच परसेंट, ये जैसे कि हाकम के नाम से भी आती है, टरगा सुपर के नाम से भी आती है और विप सुपर के नाम से भी आती है। तो दोस्तों इसकी जो मात्रा रखनी है वो 25 दिन की फसल पर आप 20 से 25 एम एल पर 15 लीटर पंप में ले सकते हो। और नमी में आप इसकी स्प्रे करोगे तो सकरी पत्ती के जितने भी खरपतवार हैं वो जड़ों तक ख़त्म हो जाएंगे। टाइम थोड़ा लेगी, लगभग एक सप्ताह से 10 दिन। आप निश्चिंत रहिए, एक बार स्प्रे करने के बाद अगर आप देखोगे तो चौड़ी पत्ती के जो खरपतवार हैं वो तो शायद उसी दिन ख़त्म होने स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन जो सकरी पत्ती के जो खरपतवार हैं वो थोड़ा टाइम लेते हैं, क्योंकि ये अंदर पत्तियों में घुस के और रूट तक नीचे तक धीरे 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 जाएगा और ख़त्म ज़रूर हो जाएगा दोस्तों।
तो फ़िलहाल दोस्तों अपनी फसल में आप ये काम कर लीजिए। इसके बाद अगली जो मैं वीडियो बनाऊंगा तो खरपतवार उस टाइम तक आप लोगों को ख़त्म हो जाएगा। फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा इसमें कौन से खाद और कौन से नीचे से रूट डेवलप करने के लिए कौन से और प्रोडक्ट डालने हैं। तो जुड़े रहिए दोस्तों, आपकी फसल है एकदम फर्स्ट क्लास होगी, बढ़िया उत्पादन लोगे आप। और जो हमारी जो एक सीरीज चली आ रही है इसको आप थोड़ा बढ़ावा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक हमारी ये बातें पहुंच सके और किसानों को हम आत्मनिर्भरता की ओर लेके जा सकें। धन्यवाद दोस्तों।